नमस्कार दोस्तो दोस्तो स्वागत है आपका फिर से हमारे इस चैनल पे दोस्तो RRB ALP एकजाम जी हाँ दोस्तो रिवाइज डांसर की दो बार आ चुका है यहाँ पे तो दोस्तो अभी बात करेंगे यहाँ पे PCM वालों की इंडिविज्वल क्या कट ओफ रह सकती है जोन व वाई चर्चा करेंगे इस वीडियो के अंदर तो दोस्तो शुरू करते हैं चलिए हमारे इस वीडियो को प्लीज आप सब्सक्राइब करें लाइक करें तथा शेयर जरूर करें इस वीडियो को तथा साथ ही साथ जरूर सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि दोस्तो NTPC 2019 इसके से गर 72 to 75 cutoff रह सकती है वहीं OBC की बात करूँ यहाँ पर 70 से 72 cutoff यहाँ पर OBC वालों की जा सकती है SC category में दोस्तो आपको 68 से 70 number लाने पड़ेंगे अगर आपको इलाबा zone निकालना है तो वहीं दोस्तो SC category की बात करूँ 65 to 68 आपकी cutoff जा सकती है इलाबा zone में PCM वालों की जी हाँ दोस्तो 500 total यहाँ पर post है PCM की एकर में बात करूँ दोस्तो next zone आता अपना यहाँ पर अजमेर zone जी हाँ दोस्तो अजमेर zone में 363 363 यहाँ पर post है signal में यहाँ यहाँ दोस्तो 22 और telecommunication में 81 post है अगर बात करूँ यहाँ पर में दोस्तो cut off की general cut off 74 से 76 जा सकती है इस बार वहीं OBC की 72 से 75 SC category दोस्तो 68 से 70 वाले safe है वहीं ST में यहाँ पर 65 भी रह सकती है दोस्तो minimum cut off 65 से 68 इससे ज़्यादा कम नहीं रहेगी दोस्तो confirm है maximum 2 ती number आपके ज़्यादा जा सकता है लेकिन यह confirm है कि इसके आसपास ही कहीं वेरी करेगा आपका PCM का यह cut off क्योंकि पोस्त है थोड़ी से ज़्यादा है compare to आसपास के जोन एहमदबाद भी यहाँ पास ही भड़ता है उसकी भी cut off में जो दोस्तो बताऊंगा sequence वाई से आपे चलेंगे दोस्तो इसके आगया आता है आपका सिकंद्राबाद जोन सिकंद्राबाद जोन में आपे दोस्तो टोटल पोस्ट है 440 पोस्ट signal की बात करू 333 पोस्ट है telecommunication में 103 और workshop में 4 पोस्ट है जो की S&T के अंडर ही आता एक तरीके से PCM की पोस्ट ही है यह भी तो जनरल की यहाँ पे 72 से 75 रह सकती है सिकंद्राबाद जोन की OBC भी 70 से अबाव ही रहेगा confirm है दोस्तो यह S&T वाला 65 के अबाव लाना पड़ेगा confirm है S&T के लिए आपको 65 से 68 जा सकता है दोस्तो S&T के टेगरी सिकंद्राबाद में मान के चलिए यह 68 से अबाव रह सकता है यहाँ पे 65 प्लस लिखा है मैंने तो यह मैं S&T वालों को बोलना चाहूँगा 65 से अगर आपके कम है सिकंद्राबाद जोन में तो एक तरीके से थोड़ सा चांसे सकम रहेगा यह मान के चलिए सिकंद्राबाद के कट ओफ थोड़ी सी हाई रहेगी कमपेर टू जो अभी अपने बात की थी यहाँ पर गुरूबडी का एकजाम में अपने देखा होगा कई न कहीं हाई गई है तो कट ओफ उसी एकोर्डिंग यहाँ थोड़ी सी हाई जाएगी तो टोटल की कट ओफ यह मान के चलिए जेनरल यहाँ पर भी थोड़ा सा हाई कट ओफ रहेगा एवरेस से हाई मान के चलिए 74 से 76 हो सकता है 78 चले जाए इससे मेक्सिमम नहीं जाएगा वहीं OBC की बात करू 72 से 75 आपकी कट ओफ रह सकती है गोरगपूर जोन के लिए SC केटेगरी 68 से 72 के बीच में सेफ है SC वाला 70 के आजपास भी जा सकता है इससे ज़्यादा नहीं जाएगा तो दोस्तो यह थी गोरगपूर की आपकी कट ओफ वहीं एकर दोस्तो नेक्स जोन में बात करें पन मुंबई जोन जी हाँ दोस्तो मुंबई जोन में मतलब ज्यादा ही पोस्ट है 690 के करीब यहाँ पोस्ट है सिगनल में 552 पोस्ट है टेली कम्यूकेशन में 135 पोस्ट वहीं एकर वरक्शोप की बात की जाए तीन पोस्ट है वरक्शोप के लिए है SNT में तो जनरल की यह मान के चलिए दोस्तो बहतर से छिंतर के बीच में 72 से 76 के आसपास यहाँ पे जनरल कट ओफ रह सकती है PCM वालों की वहीं SCST की बात करूँ दोस्तो में 65 से 68 के बीच में आपको लाना ही पड़ेगा OBC के टेगरी दोस्तो आप 72 से 75 के आसपास है आपका आप सेफ और जनरल के इसाप से यह मान के चलिए जनरल और OBC में ज़्यादा गेप नहीं रहेगा मुंबई में वही SCST और जनरल OBC का में बात करूँ दिफरेंस तो यह मान के चलिए 10 नमबर का भी डिफरेंस हो सकता है मुंबई में तो कहीं न कहीं दोस्तो यह cut off एक दो नमबर उपर नीचे हो सकता है लेकिन cut off यह ही रहेगी आपके मान के चलिए चैननाई जोन की बात करेंगे दोस्तो यहाँ पे next 412 पोस्ट है चैननाई में OBC की 73 से 76 SC वालों की 68 से 70 और ST वालों की 65 से 68 तक जा सकती है अगर इसके अंडर आपका मतलब जो भी cut off आपकी बन रही है जो भी normalization marks आपके बन रहे है इसके बीच में अगर आते है कहीं न कहीं answers बनता है confirm आपका selection हो सकता है इस बार दोस्तो next zone की तरफ चलता है Bhopal zone 409 पोस्ट है यहाँ पे है signal की यहाँ पे 331 और telecommunication की 78 पोस्ट है यहाँ तो दोस्तो जनरल के एकर में बात करूँ 72 से 76 यहाँ पे जनरल की cut off रह सकती है OBC की दोस्तो 70 से 74 तता SC ST की दोस्तो आपको 65 से अबाव लाने ही पड़ेंगे जिहां दोस्तो Bhopal में थोड़ी सी cut off high रहेगी का अभी देखा है अपने जो भी exam हो है railway के SI की बात करूँ RPF वाले या Constable में भी थोड़ा बहुत high cut off रहेगा confirm में वहीं मैं दोस्तो बात करूँ यहाँ पे 383 पोस्त है सिगनल में 200 बराण में टेली कम्मुनिकेशन में 91 टोटल यहाँ पे 383 पोस्त है अगर जनरल की बात करूँ थोड़ी सी कम रहेगी देखा है गुरूप D में कम जाती है यह जो मैं बता रहा हूँ बेंगलोड जोन के लिए इस्पेशली यह जो कट ओफ मैंने बताई है वो मतलब आनके चलिए एक तरीके से हाईस्ट है इससे कम कट ओफ जाएगी confirm है इससे ज़्यादा नहीं जाएगी अगर इतने नंबर आते हैं तो आप सेफ हो कही नगई चांसेस बनता है जेनरल सत्तर से बहतर के बीच में OBC चांसर से सत्तर SC 6466 और ST 62 से 65 तो दोस्तों यहाँ पर जो maximum पोश्ट है थी मतलब जिन जोनों में यहाँ पर maximum पोश्ट है थी तो सबसे कम कट ओफ वाला इलाका यही है बेंगलोड जोन इसमें थोड़ी सी कम कट ओफ रहेगी कंफर में आपने पनलब एपलाई किया है बेंगलोड जोन से PCM के लिए तो कहीं न कहीं सेफ हो आप में इमान की चलिए अगर आपके नंबर इनके बीच में आते है तो दोस्तों नेक्स्ट बात करते हैं यहांपर चंडीगर जोन की चंडीगर में दोस्तों यहांपर 340 के करीब पॉच्ट है सिगनल की बात करूँ 228 यहांपर सिगनल में टेल कम्म्नुनुकेशन में यहांपर 83 है टेलीकॉम में 83 है वहीं आप वरक्सोजप की 70 से 72 और ST की 70 सोर यहां पर 65 से 68 तक भी जा सकती है जी हां confirm है दोस्तो दोस्तो अभी बात करते हैं यहां पर कोलकाता रीजन की कोलकाता में दोस्तो टोटल यहां पर दोस्तो पोस्ट है सिगनल की बात करूँ 149 पोस्ट है टेली कम्मुनिकेशन में 45 और वरक्षोप की 7 पोस्ट है सारी की सारी अंडर आती है SNT तो जनरल की कट ओफ दोस्तो यहां पर 75 प्लस जा सकती है confirm है दोस्तो OBC की 74 से 76 SC की 70 से 72 और ST की 68 से दोस्तो अभी बात करते हैं यहां पर राची जोन की जी हां दोस्तो 22 के आसपास राची जोन में पोश्ट है signal की यहां पर 190 वहीं टेली कम्यूकेशन में 32 पोश्ट है जनरल की बात करो दोस्तो यहां पर 74 से 78 कट ओफ जा सकती है जी हां दोस्तो वहीं OBC की कट ओफ यहां पर 72 से 75 रह सकती है SC वाला 72 72 यहां पर और ST के लिए 68 से 70 जी हां दोस्तो कट ओफ जादा जाएगी यह कंफर्म है मान के चलिए इसी को मैं यहां पर ज्यादा कट ओफ इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि गूरूप D में नंबर 2 पोशिशन पर राता यहां पर डेंजर जोन के साब से कट ओफ बहुत हाई गई थी यहां पर राची जोन में गूरूप D में भी यह बात कुरू RPF SI में भी तो कहीं न कहीं से यहां पर सेफ जोन नहीं कह सकते एक तरीके से मान के चलिए आप एक तरीके से 78 के आसपास जेनरल जो मैंने कट ओफ बताईए यही रेशियो रहने वाला एक दो नंबर ज्यादा नहीं जाएंगे यह तो confirm है लेकिन इतने में अगर आपका आता है कहीं न कहीं सेफ है चांसिस बनता है दोस्तो बात करेंगे यहां पर एहमदबाद जोन के कट ओफ थोड़ी सेमी रहेगी जनरल की यहां पर 74 से 76, OBC की 72 से 75, SC की 68 से 70 और ST की 65 से 68 के करीब जा सकती है टोटल 160 पोस्ट है, ज्यादा पोस्ट नहीं है इसलिए कट ओफ थोड़ी सी हाई रहेगी दोस्तो बात करता हूँ यहां पर बिलासपूर जोन की थोड़ी सी पोस्ट है, मतलब एवरेज पोस्ट है ना कम ना ज्यादा, तो कट ओफ भी यहां पर एवरेज रहने वाले ही सिगनल में 223 टेली कम्निकेशन में 32 तो जनरल की दोस्तो पिचेतर के आसपास अगर आपके बन रहे है आप सेफ और एक तरीकी सिवान के चलिए OBC 72 के आसपास जा सकती है SC वाला 68 के आसपास और SC वाला यहां पर 65 से अबाव लाने ही है इससे कम में नहीं होगा आपका सेलेक्शन दोस्तो नेक्स्ट जोन की तरफ चलते हैं यहां पर अबन बात करते हैं यहां पर गुवाहाटी जोन की 156 पोस्ट है सिगनल में 105 और टेली कम्यूनिकेशन में 51 पोस्ट है जनरल दोस्तो यहां पर कट ओफ जादा रहेगा मान के चलिए आप 75 अबाव आपको लाने ही पड़ेगे जनरल के टिगर में OBC आपको 75 अगर आपके आसपास है तो आप बिल्कुल सूपर सेफ है SC वाला 73, 72 और HT वाला 66 से 68 नंबर आपको चीए इस गुवाहटी जोन में दोस्तो अगले जोन की तरफ चलते है मालदा जोन आता है थोड़ी से कट ओफ कम रहेगी जनरल की 70 से 74 तक जा सकती है ज्यादा से ज्यादा इससे ज्यादा नहीं जाएगी तो एक तरीके से 72 भी अगर आपके आते है मालदा जोन में 138 पोस्ट है सिगनल और HT के हिसाब से सोरी यहाँ पर SOT में यहाँ पर 102 और 136 यहाँ पर टेलीकॉम और सिगनल में 102 पोस्ट है तो कहीं नगई सेफ हो आप मतलब ही मान के चलिए SCST वाला बंदा अगर 68 भी बन रहे है तो कहीं नगई चांसेस बनते है OBC 70 प्लस आप क्रोस कर जाओ एक तरी किसी पोस्ट मिल जाएगे आपको मालदा जोन के लिए दोस्तो अगले जोन के तरफ चलते हैं अगला जोन आता है आपका बहुनेश्वर बहुनेश्वर में 67 पोस्ट है बहुत कम पोस्ट है तो कॉट ओफ जादा जानी है कन्फर्म है 76 प्लस लाएने पड़ेंगे आपको जनरल OBC में CST में भी आपको 70 क्रोस तो करना ही पड़ेगा क्योंकि यहाँ पे बहुत कम पोस्ट है बहुनेश्वर जोन में दोस्तो बात करूँगा अभी मुझफ फर पूर की 131 पोस्ट है जादा पोस्ट है यहाँ पे थोड़ा कम जाता क्टोफ लेकिन 131 पोस्ट है और PCM है हमेशे हाई जाता है तो कहीं न कई 75 क्रोस करेगा ही करेगा SNT में यहाँ पे 80 और 51 पोस्ट है टोटल यहाँ पे 131 पोस्ट है तो कहीं न कई को 70 से cross करना ही पड़ेगा ये तो मान के चलिए इस जोन के लिए 70 से नीचे कुछ नहीं हो सकता confirm है ये अब बात करता हूँ दोस्तो सिलिगूरी जोन की 38 फोरम बहुत कम लगे है कहीं न कई चांसे फोरम कम लगने से यहाँ पर कुछ नहीं होगा दोस्ति यहाँ पर पोस्टे कम है तो वेकेंसी की मतलब यह मान के चलिए कट ओफ ज्यादा जाएगी जिस जोन में पोस्टे कम होती है उस जोन में कट ओफ ज्यादा जाती है और जिस जोन में पोस्टे ज्यादा होती है उसमें cut off कम रहती है यह तो rule है चाहे कोई सा भी exam देखलो आप तो यहाँ पे देशतो मतलब general की 78 के आसपास रह सकती है OBC 75 को cross करना ही पड़ेगा आपको SC-ST 70 लाएँगे तभी आप safe हो सिलिगुडी zone में तुरुवेंद्वरम में दोस्तो 118 पोस्ट है सिगनल की 84 है टेलिकोम की यहाँ पे 34 है तो दोस्तो टोटल यहाँ पे general की cut off हो सकती है आपकी 72 से 75 वहीं OBC की बात करूँ 70 से 74 तक जा सकती है SC category वाला 70 के उपर safe है वहीं ST वाला 65 ये 68 के आसपास रह सकता है सूपर safe तो दोस्तो अगर लास्ट जोन की में बात करूँ जम्मू यहाँ पे सबसे लास्ट में आता है 43 पोस्ट है यहाँ पे सबसे कम cut off जाएगी confirm में मान के चलिए general 70 ले आओ सूपर safe हो आप selection हो जाएगा आप OBC वाला 68 या 65 भी रह सकती है मेरे सबसे SC-ST बहुत कम सबसे कम PCM में सबसे कम जो cut off जाएगी जम्मू के जाएगी 60 से 62 के आसपास भी selection हो जाएगा SC वालों का आए SC वालों की बात करूँ 65 confirm selection है मान के चलिए आप तो दोस्तो यह थी सारे के सारे PCM के तयारी करवाएंगे रेलवे के जितने भी एक्जाम साएंगे मतलब सूपर तयारी करवाएंगे